इस गाड़ी को देखकर आप कह ही नहीं सकते कि ये BREZZA का Base model है, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी टॉप मॉडल वाले तो फीचर्स मिल जाते हैं। ये है मारुति BREZZA का LXI model, जो कि इस कार का Base model रहने वाला है। एंड इस वीडियो में हम इस कार का कंप्लीट डिटेल Review करने वाले हैं, तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। सबसे पहले बता देता हूँ, इस कार के अंदर जो है काफ़ी सारे एक्सेसरीज लगा दी गई हैं, जिसकी वजह से इस कार का लुक को जो है बेस टू टॉप कन्वर्ट कर दिया गया है। एंड अभी बात करते हैं कार के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में, तो यहाँ पर इस कार के एक्स शोरूम प्राइस रखे गए हैं 8.34 lakh rupees ex showroom price and इसका टॉप मॉडल जाता है 14 लाख के समथिंग। बात करूँ इस कार के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो इस कार के अंदर हमें मिलता है 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन, जो कि पावर जनरेट करता है 101 bhp की एंड 136 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। कार के अंदर फोर सिलेंडर इंजन मिल जाता है proper, five speed gear box के manual transmission and automatic transmission के साथ अवेलेबल है। ऑटोमेटिक के ऑप्शन इसके जो है अपर मॉडल में अवेलेबल है, Base model के साथ जो है ऑटोमेटिक के ऑप्शन इसके साथ अवेलेबल नहीं मिलते हैं। कार फ्रंट व्हील ड्राइव रहने वाली है, कोई भी रेयर व्हील ड्राइव या ऑल व्हील ड्राइव के फंक्शन यहाँ पर अवेलेबल नहीं मिलते हैं। बात करूँ इस कार के माइलेज के बारे में, तो इक्कीस से बाईस के समथिंग इसका जो है माइलेज रहने वाला है हाईवेज पर, एंड सिटीज के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये कार ईजिली आपको सत्रह से अट्ठारह के समथिंग माइलेज दे देगी। बाकी बात कर लेता हूँ इस कार की सेफ्टी के बारे में, तो फिट एंड फिनिशिंग क्वालिटी तो एकदम अच्छी रहने वाली है इस गाड़ी की। सुजुकी गाड़ी भी काफी अच्छा, हाँ, काफी हद तक अच्छी रहने वाली है। बाकी बिल्ड क्वालिटी में थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट हो सकता है, बट BREZZA के अंदर जो है बिल्ड क्वालिटी ऑलरेडी काफी ज्यादा हद तक बेटर है बाकी गाड़ियों से। एंड इस गाड़ी के अंदर मिल जाते हैं दो एयरबैग, एंटी थेफ्ट अलार्म वगैरह मिल जाते हैं, कीलेस एंट्री के फीचर भी यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको कोई भी कर्टन एयरबैग वगैरह नहीं मिलते हैं, passenger airbag and driver airbag मिल जाते हैं and hill assist, traction control जैसे भी फीचर्स मिल जाते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये कार काफी हद तक सेफ ही रहने वाली है। बाकी गाइस अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के ओवरऑल एक्सटीरियर लुक के बारे में, और शुरुआत करेंगे सबसे पहले इस कार के फ्रंट लुक से। तो फ्रंट लुक की साइड यहाँ पर आपको सबसे पहले प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, जो कंप्लीटली हेलोजन का सेटअप ही रहने वाला है एंड जिनकी थ्रो भी ठीक ठाक ही रहने वाली है। बाकी पार्किंग लैंप मिल जाते हैं, इंडिकेटर मिल जाते हैं, कंप्लीटली हेलोजन का ही सेटअप रहने वाला है। फॉग लैंप यहाँ पर कंप्लीटली एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाले हैं, Base model के अंदर जो है कंप्लीटली नहीं मिलते हैं। एंड यहाँ पर आपको क्रोम लाइनिंग मिल जाती है, ब्लैक डॉट इसकी फ्रंट ग्रिल मिल जाती है, ग्रेइश फिनिशिंग के साथ है। नीचे की साइड कोई भी स्किड प्लेट वगैरह नहीं है, रेडिएटर ग्रिल दी गई है। एंड ओवरऑल बॉक्सी डिजाइन इसका फ्रंट लुक रहने वाला है, ऊपर को उठा हुआ इसका बोनट रहने वाला है थोड़ा सा। वाइपर यहाँ पर सिंपल वाले ही लगा दिए गए हैं, कोई भी रेन सेंसिंग वाइपर वगैरह यहाँ पर नहीं मिलते हैं। ओवरऑल फ्रंट लुक इस कार का कुछ तरीके का निकल कर आता है Base model में। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा Base model का फ्रंट लुक आपको ओवरऑल कैसा लगा। वैसे वैसे तो केवल एलईडी, डीआरएल एंड हेडलाइट का ही फीचर अलग जो मिलता है Base model में एंड टॉप मॉडल में। बात करेंगे भी कि कार के साइड लुक के बारे में, तो साइड से देखने में भी कार काफ़ी तगड़ी ही लगने वाली है। अब एक्सेसरीज लगा दी गई है तो उस वजह से और ज़्यादा ये लुक इसका इनहेंस होकर आता है। अभी बात करते हैं कार के साइड लुक के बारे में, तो साइड में आते ही सबसे पहले यहाँ पर आपको क्लैडिंग्स लगा दी गई हैं, जो कि माउंटेन वाली क्लैडिंग यहाँ पर एक्सेसरीज वाली लगा दी गई हैं। ये काफ़ी बढ़िया लगती हैं, एक्सेसरीज का पैकेज कंपनी फिटेड ही है। मड फ्लैप वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं। एलॉय व्हील्स यहाँ पर एड ऑन कर दिए गए हैं, जिनका साइज रहने वाला है आर सिक्सटीन इंचेस का। एंड ये टॉप मॉडल से भी बढ़िया लग रहे हैं वैसे एक्सेसरीज वाले। एंड लुक इनका कुछ तरीके का रहने वाला है, डायमंड कट में इसके एलॉय व्हील्स रहने वाले हैं। फ्रंट साइड डिस्क ब्रेक है। ओआरवीएम के ऊपर आपको इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, बॉडी कलर ओआरवीएम है इसका एंड बॉडी कलर में ही इसका जो है डोर हैंडल मिल जाता है। बाकी इसके ओआरवीएम जो है वो इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल मिल जाते हैं। बाकी ऑटो फोल्डिंग के फंक्शन के साथ ये नहीं मिलते हैं। All four power window controls मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक का फीचर यहीं पर ही मिल जाता है। बाकी इंटीरियर के बारे में डिटेल में बात करेंगे अंदर बैठ के बाद में।
अभी पहले इसके साइड लुक में यहाँ पर पिलर्स ब्लैक आउट मिल जाते हैं फ्रंट पिलर को छोड़ के। ऊपर के साइड कोई रूफ रेल्स वगैरह नहीं है, कोई भी सनरूफ वगैरह यहाँ पर नहीं है। और रूफ रेल मिल जाती है अपर मॉडल में एंड सनरूफ भी मिल जाती है अपर मॉडल में। बाकी क्लैडिंग्स वगैरह यहाँ पर बॉडी मोल्डिंग्स वगैरह लगा दी गई है एक्सरीज वाली। एंड पीछे की साइड भी माउंटेन वाली क्लैडिंग है एंड क्रोम लाइनिंग मिल जाती है। बाकी रेयर लुक के बारे में बात करेंगे अभी तो पीछे की साइड यहाँ पर आपको बढ़िया से लुक्स मिल जाते हैं। रेंज रोवर इंस्पायर्ड इसके लुक्स रहने वाले हैं। थोड़ी बहुत एक्सरीज भी लगा दी गई है जो कि बारी बारी से दिखाऊंगा अभी। तो पीछे की साइड में आते ही सबसे पहले यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं। एलईडी में ही आपको ब्रेकिंग लाइट्स मिल जाती हैं। बाकी रिवर्स पार्किंग लैंप आपको हेलोजन मिलता है, इंडिकेटर आपको हेलोजन मिल जाता है। बाकी पीछे की साइड में आपको BREZZA की बैजिंग मिल जाती है एंड ये जो ब्लैक कलर की पट्टी लगा दी गई है एक्सरीज का पार्ट रहने वाला है, सुजुकी का logo and reverse parking camera की प्लेसिंग जो यहाँ पर मिल जाती है जो कि एक्सरीज वाला ही लगाने वाला है। एंड यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। बाकी ओवरऑल एक्सरीज की वजह से काफ़ी बढ़िया लगती है, जैसे कि क्रोम लाइनिंग देख लो जो जिसका पता नहीं चल रहा बट इससे लुक थोड़ा इनहेंस हो रहा है। बाकी वाइपर वॉशर डिफॉगर नहीं है, हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प मिल जाते हैं विद छोटा सा स्पॉइलर के साथ ही शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। बूट स्पेस के बारे में बात करेंगे तो मैग्नेटिक टेल के बटन के थ्रू ये पूरा ओपन हो जाता है। पार्शल ट्रे आपको यहाँ पर जो एक्सरीज वाली लगा दी गई है। सीएनजी वाला मॉडल है तो यहाँ पर आपको सीएनजी भी अवेलेबल मिल जाती है in the base model. Boot space overall कुछ इस तरीके का रहने वाला है। 328 लीटर का इसका ओवरऑल बूट स्पेस है। स्पेयर व्हील आपको स्टील रिम में मिलता है, सेम साइज का आर फिफ्टीन इंचेस का। बाकी कोई भी बूट लैंप वगैरह यहाँ पर नहीं मिलता है। एंड अभी इसको बंद कर देते हैं। बाकी गाइस अभी चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर की साइड। इंटीरियर में जाने से पहले इसकी एक चीज़ दिखाता हूँ जो कि है इसकी एक्सेसरीज की लिस्ट। यहाँ पर आपको एक लाख चौंतीस सौ रुपये के समथिंग जो है इसकी एक्सेसरीज लगा दी गई है इसके अंदर ओवरऑल, जिसके अंदर आपके इंफोटेनमेंट सिस्टम से लेके अलॉय व्हील्स तक आ जाते हैं। फोर्टी वन थाउजेंड के समथिंग इसके अलॉय व्हील्स रहने वाले हैं। बाकी अभी इसकी चाबी देखेंगे तो कुछ तरीके की इसकी चाबी रहने वाली है, लॉक अनलॉक के फीचर मिल जाते हैं। बलेनो वाली इसकी चाबी रहने वाली है। बात करते हैं अभी गाड़ी के इंटीरियर की साइड चलते हैं तो कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह नहीं है डोर पर। सबसे पहले यहाँ पर आपको चाबी को प्लेस कर देते हैं यहाँ पर। एंड यहाँ पर इसके जो है कम्प्लीटली हार्ड प्लास्टिक मटेरियल मिलने वाला है। All four power window controls, lock unlock का फीचर मिल जाता है। सबसे बढ़िया बात सेंटर लॉकिंग मिल जाती है। यहाँ पर ये ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाता है, हेडलैम्प का बटन, यहाँ पर ये हेडलैम्प लेवलर का बटन मिल जाता है। एंड यहाँ पर ये सीएनजी का स्विच करने का बटन मिल जाता है, जो कि ये सीएनजी मॉडल है तो इस वजह से। बाकी सीएनजी के लिए आपको जो है ninety five thousand rupees extra देने होंगे। तो बाकी सिंपल Base model जो आपको इस तरीके का मिलेगा विदाउट इंफोटेनमेंट सिस्टम। ये एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाला है, ब्लूटूथ वाला, जो कंपनी फिट आप लगवा सकते हैं। बाकी अगर आप इससे अपर मॉडल वाला लगवाते हैं तो वो भी लगवा सकते हैं। ये पेयोनीर वाला रहने वाला है। बाकी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है यहाँ पर कुछ इस तरीके का मिलने वाला है, इसमें कोई भी एक्सेसरीज के पार्ट नहीं लगे हुए हैं। तो यहाँ पर आपको टैकोमीटर मिल जाता है एनालॉग के अंदर कंप्लीटली, बीच की साइड जो डिजिटल स्क्रीन दिख रही है ये ब्लैक एंड व्हाइट फिनिशिंग में ही। एंड यहाँ पर आपको सभी टाइप की इंडिकेशन एंड वार्निंग्स वगैरह शो हो जाती हैं। ट्रिप एट ट्रिप बी की नेविगेशन वगैरह यहाँ पर आपको मिल जाती हैं। यहाँ से आप इसे सेट कर सकते हैं इन वाले बटन्स के थ्रू। टू ट्वेंटी की मैक्सिमम स्पीड के साथ इसका स्पीडोमीटर एंड सभी टाइप की वार्निंग्स आपको यहाँ पर शो हो जाती हैं, सभी लाइट्स वगैरह। बाकी स्पीकर इसके अंदर जो है चार लगा दिए गए हैं, Base model के अंदर कुछ आता नहीं है वैसे स्पीकर्स में। एंड यहाँ पर इधर की साइड आते हैं तो यहाँ पर आपको एसी कंट्रोल्स कुछ इस तरीके के मिलने वाले हैं।
एंड यहाँ पर कोई भी ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं है। नीचे की साइड आते हैं तो यहाँ पर आपको पावर सॉकेट मिल जाता है बस। एंड इसको आप फोन के थ्रू कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, बस वो ब्लूटूथ के थ्रू ही चलेगा। तो कुछ इस तरीके का है। बाकी डैशबोर्ड लेआउट देखेंगे तो कुछ इस तरीके का इसका हार्ड प्लास्टिक मटेरियल के साथ इसका डैशबोर्ड लेआउट रहने वाला है। एंड यहाँ पर आई आर वी एम के ऊपर जो है ये मैनुअली एडजस्टमेंट के साथ मिल जाता है। एडजस्टमेंट ज़्यादा आती है तो वही बहुत बड़ी बात है। एंड यहाँ पर आपको मिरर नहीं मिलता फ्रंट शेड पर कोई भी। एंड यहाँ पर भी आपको कोई मिरर नहीं मिलता, सिर्फ टिकट होल्डर मिल जाता है। एंड हैंडल्स वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको लैंप दिया हुआ है। एंड यहाँ पर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाती है। यहाँ पर ये थोड़ा सा स्पेस है, ट्विन कप होल्डर्स हैं, फाइव स्पीड गियर बॉक्स का मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ पर मिल जाता है आपको। बाकी ग्लव बॉक्स की बात करूँ तो यहाँ पर डिसेंट इनफ स्पेस मिल जाता है ग्लव बॉक्स में भी। काफी बड़ा हैवी सा मटेरियल यहाँ पर यूज किया गया है। बाकी ये लेदर सीट जो देख रहे हैं आप इसकी, ये एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाली है कंप्लीटली। बाकी गाइस मेनली अभी कंफर्ट के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको हाइट एडजस्टमेंट के साथ सीट्स भले से नहीं मिलती हैं, बाकी लेदर सीट जो है कवर जो है एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाले हैं। बाकी जो इसके अंदर Base model से आता है वो फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी के साथ मिलने वाली है। बाकी कार काफी ज्यादा स्पीशियस रहने वाली है एंड इसके अंदर सनरूफ भी अवेलेबल हो गई है। पहली कार थी मारुति की तरफ से जिसके अंदर सनरूफ आई थी। एंड यहाँ पर आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, स्पीशियस कार रहने वाली है, कैबिन एकदम एरी एरी वाला फील देने वाला है। एंड हेडरूम मेरी हाइट के हिसाब से अच्छा खासा बच रहा है। बाकी knee room and leg space वगैरह तो आप अपने हिसाब से बचा ही सकते हैं। एंड लॉन्ग राइड पर भी कोई दिक्कत इस गाड़ी के अंदर नहीं आने वाली है। अगर आप इस गाड़ी को 100-200 किलोमीटर की राइड पर लेकर जाते हैं तो तब भी आपको बिना कोई टायर्डनेस वाली फील के साथ इसको आप लेकर जा सकते हैं, जो कि काफी बढ़िया अप्रोच है। रेयर साइड के कंफर्ट के बारे में बात करते हैं तो डोर हैंडल जो है बॉडी कलर में है। बाकी डोर कुछ इस तरीके का हार्ड प्लास्टिक मटेरियल के साथ ही बॉटल होल्डर है, स्पीकर की प्लेसिंग है। बाकी यहाँ पर स्पेस जो है वो आप देख सकते हैं। आगे वाली सीट जो है पीछे पूरा ही पीछे करने के बावजूद भी यहाँ पर आपको स्पेस इतना मिल जाता है। पीछे की साइड भी आपको हेडरूम डिसेंट इनफ मिल जाता है मेरी हाइट के हिसाब से। बाकी पीछे की साइड आपको रेयर एसी वेंट मिल जाते हैं, जो कि अगेन एक्सेसरीज वाले ही लग रहे हैं। एंड यहाँ पर जो है Base model के अंदर कुछ आता नहीं है, बस एम्प्टी स्पेस आता है। बाकी एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह यहाँ पर नहीं है, जो कि हटा दी है। पीछे की साइड ये पार्सल ट्रे भी जो है ये एक्सेसरीज का पार्ट रहने वाली है। एंड यहाँ पर बीच की साइड जो हम्प है वो थोड़ा ज़्यादा मिलने वाला है, बीच के पैसेंजर के लिए थोड़ी दिक्कत जरूर हो सकती है। बाकी हैंडल्स मिल जाते हैं टू के जी के हुक के साथ ही यहाँ पर भी। एंड कुछ इस तरीके का है इसका। एंड डैशबोर्ड लेआउट पीछे से कुछ इस तरीके का दिखने वाला है। तो भाई ये था BREZZA का ओवरऑल कंप्लीट डिटेल रिव्यू। अभी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा BREZZA आपको कैसी लगती है। एंड अगर आपका ही बजट है आठ से नौ लाख का तो आप कौन सी कार लेना पसंद करेंगे इस बजट रेंज में, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी अगर आप BREZZA को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपको कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो इस वीडियो को अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी गाइस ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।